हेलो फ्रेंज मैं क्रितीश स्वाइब करती हूँ आप सबका अपना चैनल गुलू गुगू ओफीसियल में और साथी साथी साथ अलग ब्लॉग में आज मैं इस ब्लॉग की शुरुवात कर ले रही हूं अपनी मैके से जैसे कि आप सब्सक्राइब पिछले ब्लॉग को देख बज़ा यह है कि आज है पार्टी किनकी पार्टी वहां चल के मैं बताऊंगी तो मैं रेडी होने आ गई हूं और इधर देखी गुल्डू और उसके पापा सो रहे गुगु और उसके पापा सो रहे गुल्डू अपनी दीदी के साथ खेलने गया है तो मैं सोची कि ऐसे भी दिखाए निकलने में तो मैं सुची कि तब तक रेडी हो लेती हूं ताकि गुल्डू फिर खेल के आएगा तो मुझे उससे भी डेडी करना होगा चली मैं रेडी होती हूं बट मैं कोई अस्टेप बाई स्टेप नहीं दिखाऊंगी आप सभी को मैं भावी की रूम में जाकी बहाँ भी है नहीं यहां पे इसलिहे तो चलिए मैं रेडी होती हूं और उसके बाद मिलती हूं आप सब हीसे आप सब वारे इस ब्लॉग में बने रही है और प्लीज फ्रेस पसंद आते हो मेरे ब्लॉग तो प्लीज मेरे चरल को सब्सक्राइब कर लिजेगा लाइक किजेगा सेर किजेगा कमेंट किजेगा कि आज मैं कैसी लग रहे हूं मैंने रेडी होने से पहले अपना फेस दिखा रहे हूं ठीक है रेडी होने के बाद भी दिखाऊंगी कि मैं कैसे दिख रहे हूं तो बने रहे हैं आप शब मारे इस ब्लॉग में सब लोग जाने वाले ह लोग लुग सबसे पहले रेड़ी हो जाने के कि फ्रेंस तो में रेड़ी हो चुकी हूँ और सब रोग रेड़ी हो चुके हैं सब ऑच आ सब्रॉप़ रेड़ी है से चलते हैं बाकी आगे गारी में आप को दिखाऊंगी कि थोड़ी लेट हो रही है थोड़ी का बहुत लेट हो रही है कि खाई घरी कहां गिल्वा सब अच्छा उगेट इसलिपला है चलिया था लेट लेट है पार्ट पार्ट निकल चुके हैं घर से और अंधीर आइसलिए ज्यादा कुछ पता नहीं चल रहा है तो सबसे पीछे हमारी ही गारी थी और यह हमारे गाउं से निकलने के बाद जो रास्ता है उसी में हूँ और कहां जा रही हूँ वो सब तो आप सब को आगे पता ही चलेगा तो बने रही है हमारे अभी इस ब्लॉग में और मैं अपना लुक तो दिखाई चुकी हूँ कैसी लग रही हूँ यह आप सब कमेंट में बताईएगा और यह देखे रास्ते में गुगु सो चुका है अच्छा था कि सो चुका है तो बहुत परिशान करता है और मेरे पास से तो किसी के पास जाहीं रही रहा था ना ममी के पास जा रहा है ना पापा ना भाई किसी के पास नहीं जा रहा है और बेसब्री से इसको वेट कर रहे हैं इसकी मामी और यह देखे जाग भी चुका है यहां पर पेटरॉल लेना था तो गारे पेटरॉल पंप खरी है अभी पेटरॉल लिया जा रहा था और यह है यह है पटना का ओवर विज तो यह काफी अच्छा मुझे सेन लग रहा था यह मैंने record कर लिए था और हम सब कहा जा रहे हैं तो हम सब जा रहे हैं engagement में किसकी engagement है तोँजलिये चलते हैं और बताते हैं इसले हम लोग आ चुके हैं engagement वाले वेनू पे engagement है हमारी भाभी की छोटी sister का सामने दूले राजा है और यह यहां पर उनकी पूजा वाला जो रश्म चलती है मतलब छेका वाला जो रश्म होता है वह सब हो रहा है और जब दुलहन को दिखystem को कमेंटर बताएगा कि दुलहन आप सब कैसे लग रही है और दूले भी कैसे लग रहे हैं सो हाँ ब्राइडर गुरूम है अभी तो ब्राइडर गुरूम नहीं बोल सकते हैं क्योंकि अभी तो बस इंगेजमेंट हो रही है तो ये और ये हॉल जो है पापा का ही है मतलब भाभी का ही अपना हॉल है ये तो आगे आप सब बने रहे और इन दोनों को आशिरवात दीजे चलिए अभी खाल है रहे वाञे खेंच हो गया पेट से चलिए है को इसको पोटो लेना है कि डियो है इसे खालिये इसे खालिये वाबू अच्छा आया नहीं है? नहीं है नहीं आने वालों काला की इसाइटमेंट है वाँ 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 किशा अच्छा हीजए वान वाँ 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 इधर भी देखो इयो अ हुँण तु्येंपैंट वह यह तुम जुई किपए हैं बहाँ सुपँ हैं डगा किया दोंगा है जिक चुक्रणा प्पूक्राइब करिया कि लिए के लिए दोंगी कि एिपए हैं जाल से लिए। कि टोदञें धो रहा हैं झाल झाल है यह फ्रेंज तो फाइनली हम सब आ चुके हैं पार्टी से और चलते हैं अब कप्रे खोलने और आज मैंने गोल्ड का रिंग पहना था तो आज मैंने यह गोल्ड वाला रिंग बना था यह मेरी शादी का है कैसा है जो आप सब कमेंट में जरूर बताइएगा और यह मेरी लुक थी आज की मेकपरे खोलती हूं और इस ब्लॉग को एंड करती हूं तो बाई गुड़ नाइट टेक क्यार